Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ दाल पकवान की रेसिपी। इसमें होता क्या है, चटपटी मसालेदार दाल होती है जिसे सर्व किया जाता है एकदम क्रिस्पी पापड़ी के साथ में। ये जो कॉम्बिनेशन है ना, ये आपने एक बार खा लिया ना तो ये आपका फेवरेट हो जाएगा। आप इसे दो तरीके से खा सकते हो। ये बहुत ही फेमस सिंधी ब्रेकफास्ट है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना। ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत पसंद आएगा। और आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको लेनी है मैदा। तो ये हमने ली है तीन कप मैदा। आप चार कप भी ले सकते हैं, जितना आपको बनाना हो। स्वाद अनुसार नमक इसमें जाएगा, साथ में इसमें जाएगा जीरा वन थर्ड स्पून और एक चम्मच जितना इसमें चिली फ्लेक्स जाएगा। साथ में आप यहाँ पर डाल देना इसमें चार बड़े चम्मच ऑयल। जो रेगुलर स्पून होती है ना, वो दो स्पून रहती है। अगर रेगुलर स्पून से लोगे ना तो इसमें एट स्पून रिफाइंड ऑयल जाएगा। अब सबसे पहले आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको इसका डो तैयार करना है। डो कैसा होना चाहिए, जैसे आप पूड़ी के लिए लगाते हो ना वैसे ही, या फिर जैसे आप मठरी के लिए लगाते हो। मैदा का आटा आप कभी भी लगाते हो ना, ये चीज़ का ध्यान रखना, आपने नॉर्मली जैसे आटा लगा लिया, उसके बाद में आप उसको पाँच सात मिनट के लिए रख देना। उसके बाद फिर जब आप इसको नीट करोगे ना तो आटा बहुत अच्छे से लगता है, आप उसको और अच्छे से नीट कर सकते हो। तो ये तो लग गया है। अभी हम इसको हल्का सा ऑयल लगा के रखेंगे पाँच सात मिनट के लिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाएगा। तो ये ऑयल लगा कर हमने रख दिया है। अब इसको ढक देते हैं। यहाँ पर हमने चना दाल ली थी, तो चना दाल को हमने भिगो के रखा है। चना दाल पकने में थोड़ा सा समय लेती है, तो इसे आप थोड़ा सा पहले से, यानी कि एक डेढ़ घंटे पहले भिगोने रख देना। और जितना चना दाल आपने लिया है उससे तीन गुना पानी लेना, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक इसमें जाएगा, मिक्स कर देना। और आपको इसमें तीन से चार सीटी लगानी होती है। फिर जैसे नॉर्मली आप दाल को बेसिकली आपको इसे उबालना है, अब वो पानी पर डिपेंड करता है किसके यहाँ पर कैसा है, उस हिसाब से बॉयल होती है। यहाँ पर तड़के के लिए आपको लेना है घी, इसमें हम डालेंगे जीरा, दो से तीन पिंच हींग इसमें जाएगी, साथ में थोड़ी सी हल्दी। बाकी दाल उबलते वक्त हमने डाल दी थी तो ज़्यादा नहीं डालेंगे। यहाँ पर हमने दो टमाटर लिए हैं बड़े, जिसे हमने थोड़ा रफली कट कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देते हैं टमाटर के हिसाब से, ताकि जल्दी पक जाए। अब बस टमाटर को आपको तब तक पकाना है जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता है और ये घी को अलग नहीं कर देता है। तो बस इसे होने देना, फ्लेम को लो टू मीडियम रखना और ढककर पकाना दो तीन मिनट में। फिर आप इसको चेक कर लेना। तो यहाँ पर सबसे पहले दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, दाल ना कच्ची नहीं होनी चाहिए और ओवर कुक नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल मैश नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा दिखनी चाहिए। तो ये दाल अच्छे से पक गई है। अब क्या करना है, जो टमाटर का मसाला है वो भी अच्छे से भुन गया है, ये दाल इसमें डाल देते हैं।
अच्छे से मिक्स होने के बाद में आपको इसे लो फ्लेम पर पकाना है। अभी आपको थोड़ा सा इस तरीके से दिख रहा है ना, ताकि ना एक जैसा टेक्सचर आ जाए दाल का। तो पाँच सात मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाना। उसके बाद में आप इसको चेक कर लेना। ये देखिए, दाल का एक जैसा टेक्सचर आ गया है, पानी और दाल अलग अलग नहीं है। गैस को बंद कर देते हैं। यहाँ पर तड़का लगाएँगे दाल में लास्ट। तो इसमें जाएगा घी। घी की जगह जो लोग रिफाइंड ऑयल का यूज़ करते हो ना दाल में, वो वो ले सकते हैं। साथ में हरी मिर्च हमने इसमें डाल दी है। थोड़ी सी हींग इसमें जाएगी एक्स्ट्रा हींग के फ्लेवर के लिए। इसी के साथ में एक आप मिर्च ले लेना सूखी या फिर दो ले लेना और इसे आप हल्का सा भूनना। गैस को अभी मैंने बंद कर दिया है। बिल्कुल लास्ट में आपको इसमें डालना है कश्मीरी लाल मिर्च, नहीं तो रेगुलर भी ले सकते हैं। और बस ये तड़का आप इसके ऊपर डाल देना। तो यहाँ पर ये हमारी चने की दाल हो गई है। इसमें डाल देना आधा नींबू का रस। इसी के साथ में इसमें जाएगा हरा धनिया और आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। अब इस दाल का टेस्ट देखिए। आपको ज़रूरी नहीं है कि ये जब हम दाल पकवान बनाएं तब आप ये वाली दाल बनाएं, रेगुलर में भी बनाइए, बहुत टेस्टी बनती है। अब ये जो डो है ना, इसे चेक कर लेते हैं। इसे ना आप थोड़ा सा नीट कर लेना और ये जो पोर्शन है ना, इसमें से आपको दो पार्ट्स में करना है। तो इसमें से हाफ हाफ कर लेते हैं। उसके बाद में फिर इसमें से हम पेड़े बनाएंगे। तो जितना पूड़ी के लिए लेते हो ना आटा, उससे आपको कम लेना है, थोड़ा सा कम लेना है, क्योंकि पतली तो बनती है, बड़ी भी बनती है, वो तो डिपेंड करता है आपको जितना बनानी है। बाकी जैसे आप पूड़ी के लिए लेते हो ना, उससे थोड़ा सा कम आपको लेना है और इस तरीके से आपको इसके पेड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। और अब इसमें से हम बेल लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर सूखे आटे का यूज़ कर सकते हैं या फिर ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, बेलने में दिक्कत होती है तो, वरना बस आप इसको पूड़ी से पतला बेल लीजिएगा बस। अभी आप पर डिपेंड करता है आपको जो पापड़ी है इसकी वो बड़ी बनानी है या छोटी बनानी है। बस ध्यान रखना पूड़ी से पतला बेलना है। फोक ले लेना, उसकी हेल्प से आप इसको इस तरीके से कर देना ताकि ये फूले ना। तो बस यहाँ पर ये हो गया है। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, बेलते जाएंगे और कढ़ाई में डालते जाएंगे। और आप चाहें तो बनाकर रख भी सकते हैं, क्योंकि ये सिकती धीमी गैस पर है तो थोड़ा सा समय लग जाता है। बाकी ये आप एक बार बना के रख लो, आराम से आप इसको एक महीने भी स्टोर करके रखो कांच के बर्तन में, कोई स्मेल नहीं आएगी, कुछ भी ख़राब नहीं होगा।
और जब चाहे तब दाल बनाइए और बस पकवान के साथ में आप इसको सर्व कीजिए। फ्लेम को आपको मीडियम टू लो रखना है और जब ये थोड़ा सा सिक जाए एक साइड से, फिर आप इसको बीच बीच में पलट देना और दोनों ही साइड से अच्छा गोल्डन कलर आने तक, इसको क्रिस्पी होने तक आपको सेकना है। तो देखिए एक साइड से इसका अच्छा कलर आ गया है ना। तो यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट बैच बनकर तैयार हो गया है। इन्हें हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम और भी बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए चीज़ें वही रहती हैं। अब जैसे हम चाट के लिए जब पापड़ी बनाते हैं, आप चाहें तो उसमें ये चीज़ें डालें, चाहें तो सिंपल बना लें। ये बेसिकली बड़ी पापड़ी है तो इसे दाल के साथ सर्व किया जाता है तो फिर ये दाल पकवान कहलाता है। तो ये हो गया है एकदम परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी है, ऐसे ही होनी चाहिए और ऐसा ही इसका कलर होना चाहिए। तो यहाँ पर हम इसको सर्व कर लेते हैं और इससे हम सर्व करेंगे। आप चाहें तो सिंपली इसे ऐसे ही एज ए पापड़ी और पकवान दाल सिंपली ऐसे खा सकते हैं और आप चाहें तो इसकी भी ना चाट बनती है, चाट बनाकर खा सकते हैं। तो इसे जैसे बाहर सर्व किया जाता है उसमें क्या होता है, पापड़ी लेते हैं, उसके ऊपर दाल डाल देते हैं, ये टमाटर है, हरी मिर्च है, चटनी है हरी वाली, और जो लोग प्याज खाते हैं वो प्याज डाल सकते हैं, लाल मिर्च है और ये है चाट मसाला और थोड़ी सी ना सेव वाली नमकीन ले लेना जो क्रिस्पी अच्छी लगती है, लास्ट में नींबू का रस। तो यहाँ पर ये भी तैयार है। आप ये ना एक बार ट्राई करना, आप कमेंट करके खुद बताओगे कि ये आपको बहुत पसंद आई है। तो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके बताना रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.